भारतीय जनता पार्टी के जो लोग थे अति उत्साहित में इस तरह का कर दिए जो नहीं इसी में इसके पास काफ़ी ज़मीन है, बेकार ज़मीन है, इसी को दे दिया जाए, शहर में बन जाएगा। उनके अति उत्साहीपन के चलते ये निर्णय हो गया था। अब सरकार गंभीरता से विचार की, सारे स्थितियों को विचार किया।
नमस्कार दोस्तों, Mithilanchal Express में आप सभी का स्वागत है। Darbhanga AIIMS को लेकर लगातार हमारा चैनल आप तक खबर पहुंचाता है। इसमें एक अपडेट आया है सामने, जिसमें बताया जा रहा है कि Darbhanga AIIMS अब जिस ज़मीन पर हम लगातार ग्राउंड रिपोर्टिंग दिखा रहे थे वहां Darbhanga AIIMS नहीं बनेगा। इसका कारण यह बताया गया है कि दरभंगा शहर पहले से ही बहुत जाम लगता था, अगर Darbhanga AIIMS बनता है तो और जाम लगेगा। साथ में डीएमसीएच एक क्लिनिक के रूप में तब्दील हो जाता है, इसलिए स्थान बदलने से Darbhanga AIIMS के साथ साथ दरभंगा का विस्तार होगा, वहीं दूसरी ओर डीएमसीएच भी बच जाएगा। डीएमसीएच में आगे कई योज काफ़ी योजनाएं हैं जिसका विस्तार होना बाकी है। आपको बता दें, इस तरह के बयान भोला यादव के द्वारा दिया गया है। इसी के साथ आपको बता दें, aashok paper mill के 375 एकड़ भूमि में से एम्स को 200 एकड़ भूमि दी जाएगी, ऐसा मीडिया को प्रेस वार्ता कर आरजेडी के राष्ट्रीय महासचिव भोला यादव ने दिया है। लेकिन सोचने वाली बात है कि जिस एम्स को लेकर 2015 से एक लड़ाई चल रही है कि आखिर Darbhanga AIIMS कब बनेगा, एक विचार कह सकते हैं कि दरभंगा की जनता सुन सुनकर कह सकते बोर हो चुके होंगे। लगातार खबर हम भी दिखाते हैं तो हमारे भी कमेंट बॉक्स में एक ही बात आता है कि भाई कब तक मिट्टी भराई चलेगा, कब तक तुम एक ही चीज़ को दिखा रहे हो, क्या एक ही वीडियो को बार बार दिखा रहे हो? नहीं भाई, जितना काम हुआ उतना ही तो दिखाएंगे, सबसे पहली बात। दूसरी बात, अब स्थान बदल चुका है तो वहाँ तक दिखाना भी मुश्किल है। लेकिन सोच विचार ये है कि इतने बड़ी योजना, करोड़ों रुपए का खर्चा प्लस एम्स के नाम पर वोट लेना, ये सारा काम किसका हो सकता है? ये सारा काम रणनीति है, राजनीति है। इसे आम जनता को इससे कोई मतलब नहीं है। आम जनता को सिर्फ मतलब है काम से कि हमारा काम होना चाहिए। अगर कोई नेता खड़ा होकर कहता है कि दरभंगा वासियों हम आपके लिए Darbhanga AIIMS बनाएंगे, तो उनके मन में ये विचार सिर्फ रहता है कि Darbhanga AIIMS बने, बाकी वह नेता कैसे बनाएगा, क्या घपला होगा, क्या कुछ होगा, उससे उसको मतलब नहीं है। बस हमको Darbhanga AIIMS बना होना चाहिए। लगातार कई ऐसे वीडियो है जहां पर दरभंगा के कई छात्र नेता इस पर आंदोलन किए हुए हैं, कई मीडिया कर्मी खुद इस पर लगे हुए हैं, सरकार पर प्रेशर बनाते हैं कि Darbhanga AIIMS को जल्दी से जल्दी बनाइए, लोगों की ज़रूरत है। लेकिन अब इस तरह से अपडेट आ रहा है कि स्थान बदल दिया गया है, अब काम को भी रोक ही दिया गया होगा क्योंकि वहाँ एम्स अब बनना है नहीं। लेकिन सोचने वाली विचार यह भी है कि 2015 सरकार थी जदयू भाजपा या फिर जदयू आरजेडी, जिसकी भी सरकार आती गई जाती गई, क्योंकि बिहार में तो सरकार बदलना थोड़ा लगता है आसान बात है, क्योंकि कभी इस पार्टी कभी उस पार्टी, या तो एक अजीब सा फंडा है, उसको छोड़ देते हैं। लेकिन ज़रा सोचिए ना कि इतने करोड़ों के रुपए जिसको लेकर एक योजना तैयार होता है, फिर केंद्र सरकार को चाहिए होता है ज़मीन, वह ज़मीन भी मिलता है, लेकिन अब एकाएक रणनीति बदलाव हो रहा है। एक आम आदमी क्या सोचेगा इस समय? मैं एक रिपोर्टर हूँ, मैं छोड़ देता हूँ कि मैं एक रिपोर्टर हूँ, अभी मैं एक आम आदमी हूँ, मैं सोचूंगा क्या सोचूंगा, क्या जिन्हें हम भेजे हुए हैं हमारे तरफ से लड़ कर गए हैं चुनाव लड़ कर, क्या वह इतने दिनों से ये नहीं पता कर सके कि कहाँ बनना चाहिए या कहाँ कब तक बनना चाहिए? मिट्टी भराई, शिलान्यास, यही खबर दिखाना, बनकर तैयार हो जाना, यह खबर दिखाना था हम लोगों को। लेकिन इस तरह से जो खबर आती है, कितना अच्छा होता कि अभी 2000 नए साल की शुरुआत से ही मिथिलावासियों की सबसे बड़ी सौगात Darbhanga AIIMS बनकर हो गया तैयार। जरा सोचिए, ये खबर हम दिखाते तो आपको कितना खुशी होता। बताया जाता है कि जो नेपाल साइड इलाका है और भी उधर जो जिला है, समस्तीपुर जिला, सबको ज़्यादा फायदा होगा क्योंकि यह शोभन के तरफ कर दिया गया है और हाईवे से जाम से छुटकारा मिलेगा, यह बात सही है। सवाल दिक्कत हम लोगों को इससे है कि आप Darbhanga AIIMS बना रहे हैं, हम समझ रहे हैं, अभी भी Darbhanga AIIMS बन रहा है, ये बात हम भली बात ही समझ रहे हैं। दिक्कत ये बात है कि सर आप पहले क्यों नहीं बताएं, पहले क्यों नहीं सोच रखा गया कि Darbhanga AIIMS कहाँ बनना है। उतना करोड़ों रुपए का मिट्टी गिर चुका होगा, फिर यहाँ से वहाँ जाओ, पैसा किसका बर्बाद हो रहा है। कहा जाता है ना कि कुछ भी अगर आपके दरभंगा शहर में विकास हो या कोई भी शहर में विकास हो तो जनता जो कर देती है, टैक्स देती है, उस पर ही विचार होता है, मतलब उसी पैसे से ही आगे का प्रोसेस बढ़ता है। सरकार कोई बिजनेस तो नहीं करती है, दरभंगा आम जनता के टैक्स से ही ना सब कुछ होता है। तो कह सकते हैं कि जनता का ही पैसा बर्बाद हो रहा। अब दूसरी बात ये रहा कि कोई भी सरकार रहे, पढ़े लिखे लोग हैं, वही फैसला करते हैं कि किधर क्या बनना चाहिए, क्या विचार है, क्या सही है। तो इस पर भोला यादव ने बयान भी दिया है कि बीजेपी को लेकर कि वो काफ़ी उत्साह थे, उसके उत्साह के कारण ये जल्दी जल्दी ये फैसला लिया गया, शिलान्यास कर दिया गया। तो जदयू भी थी, वो कहाँ गई थी? अब इनका कहना है कि आरजेडी के बहुत सारे नेता का कहना है कि नहीं, शहर से थोड़ा हटकर होना चाहिए, जाम की समस्या लग जाती है दरभंगा में। चलिए ये भी मान लेते हैं।
आप अपना विचार हमारे साथ शेयर करें, क्योंकि चलिए मानते हैं कि Darbhanga AIIMS बन रहा है, बन रहा है, बन रहा है, बनेगा, बनेगा, ज़रूर बनेगा, ज़रूर एक दिन खबर दिखाएंगे कि Darbhanga AIIMS बनकर तैयार हो गया, उद्घाटन के लिए आ रहे हैं मुख्यमंत्री जी। लेकिन सोचने वाली विचार है, थोड़ा बुरा भी लगता है इस बात को सोचकर, Darbhanga AIIMS को इस तरह से फंसाना, लटका के रखना। जल्दी बनाइए, क्योंकि Darbhanga वासियों को इंतज़ार है, आसपास के ज़िला के लोग भी इंतज़ार कर रहे हैं। आपके कदम को हम लोग मानते हैं कि चलिए ये सोच सही है कि Darbhanga को जाम से बच जाएगा। Darbhanga वाकई में मेडिकल कॉलेज की तरफ जाते हैं तो या वीआईपी रोड पर जाते हैं तो बहुत सारी जाम की समस्या होती है, लेकिन यह फैसला पहले ही आना चाहिए था। अगर बीच में इस तरह से आते हैं तो एक कह सकते हैं योजना फिर शुरू से स्टार्ट हो चुका है। 2015 से 22 ख़त्म होने वाला है। हम अपने तमाम दर्शकों से पूछना चाहते हैं कि अगर आपको मेरी बात कुछ गलत लगी तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आज हम कोई रिपोर्टिंग नहीं कर रहे हैं, हम आपसे सिर्फ बात कर रहे हैं, क्योंकि मैं भी Darbhanga शहर का रहने वाला हूँ। तो मैं खुद देख रहा हूँ कि Darbhanga AIIMS एक ऐसा टॉपिक है, मैं खुद अपने गली मोहल्ला में निकलता हूँ, लोगों से बात करता हूँ तो सभी खुश हैं कि चलो Darbhanga AIIMS बन रहा है, बन रहा। लेकिन इस तरह से जगह चेंज हो जाना, फिर उधर तो थोड़ा सा हो जाता है निराश, उधर वहाँ के लोग खुश होंगे जो बात है। तो आप अपना विचार हमारे साथ शेयर करें, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।